Hello my dear friends, welcome on conceptual study point. इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं।
तो Animal Models of Memory बात करते हैं, चलिए शुरू करते हैं। In knowing the role played by the medial temporal lobe, animal models of memories को एनिमल मॉडल नाम क्यों रखा गया? क्योंकि जो ह्यूमन ब्रेन है ना, वो काफ़ी हद तक रिजेंबल करता है किसके साथ? मंकीज़ के साथ। आपको पता होगा, आपको भी लग रहा होगा कि ये माना भी जाता है कि भी जो हमारे पूर्वज है वो बंदर थे या आदि मानव थे, वो आदि मानव बन गए। आपने मेंटोस की जो एडवर्टाइजमेंट भी देखी होगी, अगर नहीं देखी है तो आप हमारे जो चैनल पर एक वीडियोज़ है जिसके अंदर हमने एनिमल मॉडल्स के नाम से और हिपोकैम्पस रिमूवल के नाम से भी वीडियो डाल रखी है, आप उसके अंदर देखिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है। ठीक है, अभी हम जो कुछ जान लेते हैं कि भी in knowing the role played by the medial temporal lobe to store long term memories, monkey with the lesion to the hippocampus and surrounding cortex have been very helpful. जानने के लिए कि हमारी लॉन्ग टर्म मेमोरी को स्टोर करने के लिए मीडियल टेम्पोरल लोब हिपोकैम्पस कितना इंपॉर्टेंट है, मंकीज़ की स्टडी की गई, मंकीज़ के ब्रेन की स्टडी की गई। A variety of animal species have been studied to help understand human memory, but owing to similarities among primate brains, monkey may be more applicable to human processes. तो सभी ने मतलब सोचा कि मंकी ज़्यादा रिजेंबल करता है तो इसी पर हम रिसर्च करना बेहतर समझेंगे। तो देखिए अब कैसे मोर्टिमर मिश्किन से शुरुआत हो गई यहाँ पर, कैसे किसको पता चला कि कौन सी बीमारी है जो कौन सा पार्ट ज़्यादा ज़रूरी है ब्रेन के अंदर। मोर्टिमर मिश्किन ने क्या किया, मेमोरी इम्पेयरमेंट की, किसके अंदर की, मतलब मेमोरी इम्पेयरमेंट उन्होंने कहा हो जाएगी, मेमोरी के अंदर लॉस होगा, कब होगा, जब है जो हिपोकैम्पस के अंदर लॉस किया और अमिगला के अंदर लॉस किया, मतलब एक हिपोकैम्पस और एक अमिगला, दो पार्ट हैं यहाँ पर, इनके अंदर अगर हम, अ, कोई कमी कर देते हैं या इनको हम निकाल देते हैं तो हमारी मेमोरी लॉस हो जाएगी, नहीं होगी तो ऑब्वियस सी बात है कुछ किया ही नहीं। तो इससे क्या पता चला, मेमोरी लॉस हो रही है इन दोनों की वजह से। हिपोकैम्पस तो हम हमें पता ही था कि भी हाँ इसके अंदर है जो कमी होने से कुछ हो जाता है, तो this mean that amygdala was a key structure in memory. यहाँ से पता चला कि अमिगला भी एक मेमोरी को, अ, स्टोर करने के लिए की स्ट्रक्चर है। लेकिन हमें क्या पता था, आरबी के अंदर क्या था, सिर्फ हिपोकैम्पस ख़राब था, डैमेज अमिगला के अंदर तो था ही नहीं, उसके अंदर कोई कमी। तो हमें यहाँ से क्या पता चला है कि उसका तो अमिगला ठीक था, ये अमिगला ठीक था, फिर भी उसकी मेमोरी लॉस क्यों हो गई। यही जानने के लिए which part is important in human brain memory, Start Zola और उनके कलीग ने फिर एक्सपेरिमेंट किया। उन्होंने लेशन क्रिएट की किसके अंदर, अमिगला के अंदर की, एंटोरहिनल कोर्टेक्स के अंदर की, पेरीहिनल कोर्टेक्स के अंदर की, जिसको ब्रोडमान्स एरिया 35 36 के नाम से मेडिकल साइंस की लैंग्वेज में कहा जाता है। और सराउंडिंग कोर्टेक्स जो है पैरा हिपोकैम्पल गायरस नियोकोर्टेक्स, उसके अंदर उन्होंने जो, अ, लेशन क्रिएट की। अभी देखते हैं रिजल्ट क्या रहे, डैमेज कब कब हुई, इनमें से किस पार्ट के अंदर जो कमी करने पर हमें जो डैमेज मिली। Damage occur in memory, damage हुई मेमोरी के अंदर कब हुई, जब सराउंडिंग कोर्टेक्स ऑफ हिपोकैम्पस, ये हिपोकैम्पस है हमारा, हिपोकैम्पस के सराउंडिंग कोर्टेक्स और अमिगला, अमिगला दोनों, ठीक है। अभी हमारा ऊपर क्या क्वेश्चन क्रिएट हुआ था कि जब उसका अमिगला ठीक था तो उसकी मेमोरी लॉस क्यों हुई, तो अमिगला का तो कोई रोल है ही नहीं इसका मतलब तो, लेकिन यहाँ भी अमिगला आ गया भाई, तो यहाँ पर नो डैमेज इन मेमोरी, तो वहाँ पर कुछ हुआ ही नहीं, बाकियों के अंदर करने से कुछ भी नहीं हुआ। अब दो, दो से पता चला, हिपोकैम्पस और उसका साइड वाला एरिया नियोकोर्टेक्स, सराउंडिंग कोर्टेक्स। तो if cortex surrounding hippocampus have no lesion then no memory deficit, इससे पता चला amygdala have no importance in long term memory. अभी यहाँ से पता चले गया भाई आरबी के अंदर ना आरबी का अमिगला ठीक था, ठीक है, बिल्कुल ओके था, उसका हिपोकैम्पस ख़राब था बस। तो बाद में क्या हुआ, मॉर्टिमर मिश्किन ने क्या किया, अमिगला में भी डेफिशिएट कर दी। अभी अमिगला, अगर अमिगला ख़राब होता तो उसकी वहाँ पर अमिगला भी ख़राब होना था आरबी का, लेकिन वो हुआ नहीं है, तो इससे वहाँ पर क्वेश्चन अराइज हो गया अमिगला पर। अब तो फिर स्टार्टजोला ने क्या किया, अमिगला को इसने भी बता दिया, तो यहाँ से पता चला अमिगला का कोई रोल नहीं है, हिपोकैम्पस और उसके सराउंडिंग जो नियोकोर्टेक्स है वो इम्पोर्टेंट है। एक और स्टडी हुई फिर फर्दर स्टार्टजोला और उनके क्लिक ने की, इसके अंदर है जो memory checked by the lesion create in para hippocampal और पेरीहिनल, इन दो पार्ट्स के अंदर की। तब क्या रिजल्ट निकले और कंफ्यूजन क्रिएट हुआ कि आरबी के केस के अंदर सिर्फ hippocampus part responsible for damage, it is explain by the fact. ये अब क्या, अब कंक्लूजन साफ साफ निकल गया। क्या निकला कि जो पैरा हिपोकैम्पल और perirhinal cortex area send input to the hippocampus. आप, आपको आई है बात समझ में? ये कहते हैं कि यहाँ पर देखिए पैरा हिपोकैम्पल हो गया और पेरिरहाइनल हो गया, ये दोनों है जो हिपोकैम्पस को सिग्नल भेजते हैं। क्या भेजते हैं? सिग्नल भेजते हैं भाई। अभी ये दोनों इसको सिग्नल भेज रहे हैं, और अगर यही कनेक्शन ख़राब हो जाएगा, आपने हिपोकैम्पस निकाल दिया, ठीक है, हिपोकैम्पस को सिग्नल ही नहीं मिल रहे, तो वो लॉन्ग टर्म मेमोरी कहाँ से बनाएगा? तो ये पार्ट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से यही पता चला पैरा हिपोकैम्पल और perirhinal cortex area send input to the hippocampus, और ये जो vital connections are damage then the hippocampus is unable to function properly. अगर ये कनेक्शन ही ख़राब हो जाएगा, ये पैरा हिपोकैम्पल और पेरिहिनल के अंदर जब कमी आ जाने पर है जो ये पता चला, ये जो इनपुट भेजते हैं हिपोकैम्पस को, इसलिए हिपोकैम्पस का मेन रोल है, इसलिए हिपोकैम्पस और सराउंडिंग कोर्टेक्स का मेन रोल है मेमोरी डैमेज या अमेनिशिया के अंदर हम बोल सकते हैं। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा, आपको एनिमल मॉडल मेमोरी है जो क्लियर हो गई होगी। तो ये ह्यूमन मेमोरी थी, ब्रेन डैमेज था, एमनेशिया था, हेनरी मोल्सन था। वैसे हेनरी मोल्सन के ऊपर एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आते नहीं, लेकिन फिर भी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है आपके लिए, ठीक है। आपको जानना जरूरी है आपके ब्रेन के अंदर कुछ पार्ट्स के बारे में, ठीक है। तो thank you for watching this video, have a nice day.